हेलो दोस्तों, मैं हूं मीर। इतनी मेहनत से वीडियो बनाने के बाद भी बैक टू द फ्यूचर 1 पर उतना अच्छा रिस्पांस नहीं आया। फिर भी कई लोग चाहते थे कि मैं इस मूवी सीरीज को खत्म करूं, इसीलिए आप लोगों के लिए ही मैं ये वीडियो बना रहा हूं। अगर आप सीधा इस वीडियो पर आए हैं और आपने इसका पहला पार्ट नहीं देखा तो उस वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन और आई बटन में दे दिया है। पहले आप इसका पहला पार्ट देखें, वरना ये मूवी आपके पल्ले नहीं पड़ेगी। अगर इस मूवी की रेटिंग की बात की जाए तो इसे भी बहुत ही पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिला था। जैसे I am D B पर इसे मिले हैं 7.8 स्टार आउट ऑफ 10, रॉटन टमाटो पर 66% फ्रेश विद 85% ऑडियंस स्कोर और इसे 94% गूगल यूजर्स ने लाइक किया है। So without wasting much time चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। मूवी की शुरुआत वहीं से होती है जहां पहली मूवी खत्म हुई थी, लेकिन मार्टी, जेनिफर और डॉग के फ्यूचर में जाते समय बीफ कार को देख लेता है। तीनों जैसे ही फ्यूचर में पहुंचते हैं वहां कार्स उड़ रही थी। मार्टी के पूछने पर डॉग बताते हैं वो अभी 2015 में है। जैसे ही जेनिफर को पता चलता है वो लोग फ्यूचर में है, जेनिफर बहुत सारे सवाल करने लगती है, जैसे उनकी शादी धूमधाम से हुई या नहीं, उनके बच्चे कितने हैं, वो कितने अमीर है, वगैरह वगैरह। लेकिन डॉग उसे एक डिवाइस से बेहोश कर देते हैं, जिससे जागने के बाद उसे ऐसा लगेगा जैसे वो सपना देख रही थी। फिर तीनों नीचे उतरते हैं। डॉग मार्टी को जूते और जैकेट पहनने के लिए देते हैं। फिर जाकर किसी पर नजर रखते हैं। वो लड़का बिल्कुल मार्टी की तरह दिख रहा था क्योंकि वो मार्टी का ही बेटा है। डॉग ने जो कपड़े और जूते मार्टी को दिए थे वो पहनने के बाद वो भी अपने बेटे के जैसा ही दिख रहा था। फिर वो लोग जेनिफर को एक जगह रख देते हैं। फिर डॉग एक न्यूज़पेपर में दिखाते हैं कि उसके बेटे को 15 साल की जेल हो गई है और उसकी बेटी उसे छुड़ाने गई तब उसकी बेटी को भी 20 साल की जेल हो गई, क्योंकि अभी सामने ही कैफे में उसका बेटा आएगा। वह ब्रीफ नाम का लड़का उसके बेटे को जबरदस्ती चोरी करने के लिए लेकर जाएगा, जिससे उसे सजा होगी। डॉग का प्लान था वो मार्टी को उसके बेटे की जगह भेजेंगे और मार्टी ब्रीफ के साथ जाने मना कर देगा। फिर डॉग उसके बेटे को कैफे में आने से रोकने जाते हैं और मार्टी आगे जाता है। क्लॉक टावर के सामने तालाब बना हुआ था, कार्स हवा में उड़ रही थी। वहाँ एक दुकान में मार्टी के जमाने की चीजें एंटीक में बिक रही थी। मार्टी वहाँ एक किताब देखता है। फिर मार्टी उस कैफे में जाता है। वहाँ बूढ़ा बीफ था। वो मार्टी को उसका बेटा ही समझता है। वो बताता है उसके बाप मतलब मार्टी ने अपनी जिंदगी बर्बाद कर दी है और वो एक लूजर है। तभी वहाँ ब्रीफ आता है। वो बीफ का ही पोता है। वो उसे अपनी कार साफ करने बाहर लेकर जाता है। तब मार्टी वहाँ एक गेम खेलता है जिसमें वो काउबॉयज को शूट करता है। तभी वहाँ उसका बेटा आता है और मार्टी छुप जाता है। फिर ब्रीफ आकर उसे आज रात अपने साथ चलने बोलता है। उसका बेटा बिल्कुल उसके बाप जॉर्ज के जैसा डरपोक था। उसके आनाकानी करने पर ब्रीफ उसे मारता है और उठाकर काउंटर की दूसरी तरफ फेंक देता है जहां मार्टी छुपा हुआ था।
मार्टी का बेटा बेहोश हो जाता है। फिर मार्टी बाहर आता है और वो ब्रीफ के साथ जाने मना कर देता है, लेकिन ब्रीफ उसे चिकन बुलाता है जो मार्टी से बर्दाश्त नहीं होता। उन दोनों के बीच में लड़ाई होने वाली थी, लेकिन ब्रीफ उससे काफी बड़ा था, लेकिन मार्टी किसी तरह उसे मारकर बाहर आता है, जहां दो लड़कियां स्केटिंग कर रही थी। मार्टी जाकर एक लड़की का स्केट बोर्ड लेता है, लेकिन वो स्केट बोर्ड नहीं था बल्कि वो हवल बोर्ड था जो हवा में उड़ता है। मार्टी हवल बोर्ड की मदद से भागता है, लेकिन वो लोग भी हवल बोर्ड से उसका पीछा कर रहे थे, लेकिन मार्टी चलती हुई कार्स की मदद से उनसे बच रहा था और बीफ को ये सब जाना पहचाना लग रहा था क्योंकि उसके साथ यही सब 1955 में मार्टी ने ही किया था। मार्टी बचते हुए क्लॉक टावर के सामने के तालाब के ऊपर आ जाता है, लेकिन हवल बोर्ड पानी के ऊपर काम नहीं करता, मार्टी वही अटक जाता है। फिर ब्रीफ अपना हवल बोर्ड निकालता है और अपने दोस्तों को उससे कनेक्ट करके मार्टी को बेसबॉल बैट से मारने आता है, लेकिन सही समय पर मार्टी पानी में कूद जाता है और ब्रीफ अपने दोस्तों के साथ सीधा सामने ही क्लॉक टावर की बिल्डिंग में कांच तोड़ते हुए घुस जाता है। मार्टी गीला होकर बाहर निकलता है, लेकिन उसका जैकेट उसे सुखा देता है। मार्टी उस लड़की को हवल बोर्ड वापस करने जाता है, लेकिन उस लड़की के पास ब्रीफ का बोर्ड था, इसीलिए वो मार्टी वाला हवल बोर्ड वापस नहीं लेती। तभी वहाँ एक बूढ़ा क्लॉक टावर को बचाने चंदा मांगने आता है। तभी वहाँ एक फुटबॉल मैच का रिजल्ट अनाउंस होता है। उसके साथ खड़ा बूढ़ा बोलता है अगर उसके पास पहले से रिजल्ट होते तो वो जीतने वाली टीम पर पैसा लगाता। इससे मार्टी को एक आइडिया आता है। वो उस एंटीक शॉप में जाकर वो किताब खरीदता है जिसमें 1950 से 2000 तक सभी गेम्स में जीतने वाली टीम के रिजल्ट थे। मार्टी बाहर आता है, तभी वहाँ डॉक आते हैं, तभी उन्हें बीफ भी देखता है और उसी समय मार्टी का बेटा भी कैफे से बाहर निकलता है। बीफ दोनों को हैरानी से देख रहा था। मार्टी डॉक को दिखाता है न्यूज़पेपर की हेडलाइन बदल जाती है क्योंकि इस हादसे के बाद ब्रीफ को जेल हो जाएगी और मार्टी का बेटा ब्रीफ के साथ चोरी करने नहीं जाएगा, जिससे फ्यूचर बदल गया। फिर वो लोग वापस जाने की तैयारी करते हैं। मार्टी वो हवल बोर्ड कार में ही रख देता है, लेकिन डॉग को वो बुक दिख जाती है जिसपे वो मार्टी पर नाराज होते हैं क्योंकि उन्होंने टाइम मशीन पैसा कमाने नहीं बनाई थी। मार्टी उन्हें समझाने की कोशिश करता है कि पैसा ही पैसा होगा, लेकिन डॉग नहीं मानते। तभी वो सामने देखते हैं जेनिफर के पास पुलिस वाले आ गए थे। वो उसके फिंगरप्रिंट स्कैन करते हैं जिससे उन्हें जेनिफर का एड्रेस मिलता है, मतलब अभी की जेनिफर का। पुलिस वाले उसे अपने साथ लेकर जाते हैं। फिर डॉग और मार्टी भी पुलिस के पीछे जाने निकलते हैं ताकि वो अभी की जेनिफर को पास्ट से आई जेनिफर से मिलने से रोक सके। और डॉग उस बुक को वही कचरे में फेंक देते हैं, लेकिन उनके जाने के बाद वहां से बीफ निकलता है और उसे अब सब पता चल चुका है कि डॉक्टर ब्राउन ने टाइम मशीन बनाई है। पुलिस जेनिफर को घर लेकर आती है, मतलब अभी के जेनिफर के घर, और उसके फिंगरप्रिंट से मेन डोर खोलती है। अब जेनिफर को भी होश आ गया था। वहाँ उसे खुद की शादी की फोटो मिलती है। तभी ऊपर से कोई मॉम आवाज दे रहा था।
जेनिफर जल्दी से बाहर जाने मेन डोर के पास आती है, लेकिन डोर में कोई हैंडल ही नहीं था और बाहर कोई आया भी था। तब जेनिफर सीढ़ियों के नीचे बने एक कमरे में छुप जाती है। फिर नीचे एक लड़की उतरती है जो जेनिफर के जैसे ही दिख रही थी, क्योंकि वो उसकी ही बेटी है। वो दरवाजा खोलती है, बाहर उसके दादा दादी मतलब मार्टी के मॉम डैड आए हुए थे। इस तरफ मार्टी और डॉक वहाँ आ ही रहे थे, तभी डॉक को कोई उनका पीछा करते हुए नजर आता है, लेकिन उन्हें 2015 में कौन जानता है, इसीलिए डॉक अभी उसे इग्नोर कर देते हैं। घर में मार्टी की मॉम बात कर रही थी कि मार्टी को बिल्कुल बर्दाश्त नहीं होता कि कोई उसे चिकन बोले। यही साबित करने उसने 30 साल पहले कार रेस लगाई थी, तब उसका एक्सीडेंट हुआ था जिससे उसका हाथ टूट गया था और उसने म्यूजिक छोड़ दिया। जेनिफर ये सब सुन रही थी। फिर वो दोनों भी वहाँ पहुँचते हैं। डॉक मार्टी को वही रुकने बोलते हैं ताकि वो अपने बूढ़े रूप से न मिल सके और वो जेनिफर को लेने जाते हैं। यहाँ हम देखते हैं बूढ़ा बीफ भी उनका पीछा कर रहा था। वही घर में उसका बेटा आता है, लेकिन वो जेनिफर पर ध्यान नहीं देता। वो अंदर जाकर टीवी देखता है और वॉइस कमांड से ही चैनल बदलता है। तभी घर में बूढ़ा मार्टी आता है, लेकिन बाहर मार्टी कार छोड़कर घर की तरफ जाने लगता है और पीछे से बीफ आकर कार को वहां से ले जाता है। अंदर उनकी बातों से हमें पता चलता है जेनिफर और मार्टी के रिश्ते ठीक नहीं है। तभी मार्टी को एक कॉल आता है, वो अंदर जाकर कॉल रिसीव करता है। वो एक वीडियो कॉल था, उसमें मार्टी का कलीग उसे किसी डील के लिए कार्ड स्वाइप करने बोल रहा था। जेनिफर ये देख रही थी। मार्टी अपना कार्ड यूज करने तैयार नहीं हो रहा था, तब वो उसे चिकन बोलता है, जिससे गुस्से में मार्टी कार्ड स्वाइप कर देता है। तभी उसे उसके बॉस का कॉल आता है और वो उसे फायर कर देता है और वायरलेस प्रिंटर से फायर you का प्रिंट निकलता है। उसमें से एक पेपर जेनिफर भी अपने पास रख लेती है। तभी पीछे की खिड़की में डॉक आते हैं और उसे दरवाजे पर जाकर अपना थंब लगाने बोलते हैं। जेनिफर मेन डोर पर आती है, जहां ओल्ड जेनिफर आती है और दोनों ही एक दूसरे को देखते ही बेहोश हो जाती है। डॉक मार्टी को बुलाते हैं, तब तक बीफ भी वापस आ जाता है, लेकिन बाहर निकलते समय उसकी लाठी थोड़ी सी टूट जाती है। फिर वो लोग बेहोश जेनिफर को लेकर आते हैं। वापस जाने के बाद डॉक टाइम मशीन डिस्ट्रॉय करने वाले थे, क्योंकि इसका इस्तेमाल खतरनाक है और वो दुनिया के दूसरे रहस्यों को सुलझाएंगे, जैसे औरतें। फिर वो लोग 1985 में वापस आ जाते हैं और जेनिफर को उसके घर के सामने छोड़ देते हैं, ताकि जब वो सुबह उठे तो उसे ऐसा लगेगा जैसे उसने सपना देखा हो। फिर डॉक मार्टी को उसके घर छोड़ते हैं, लेकिन जैसे ही वो खिड़की से अपने रूम में जाता है, वहाँ एक लड़की थी जो चिल्लाने लगती है। वहाँ उसका बाप आता है और मार्टी को मारने की कोशिश करता है। मार्टी को लगता है वो गलत घर में आ गया, लेकिन किसी तरह वो बाहर भागता है। लेकिन बाहर का नजारा और ज्यादा खतरनाक था। हर जगह मर्डर्स के निशान थे, बिल्डिंग्स जली हुई थी, गाड़ियां कबाड़ की तरह पड़ी हुई थी। मार्टी को लगता है वो गलत समय में आ गया है। वो पास में ही घर के बाहर पड़े न्यूज़पेपर को उठाता है, लेकिन उसमें तारीख बिल्कुल ठीक थी उसे कुछ समझ नहीं आता, लेकिन तभी गन लेकर उसके पीछे कोई आता है। वो उसके टीचर थे, लेकिन वो मार्टी को जानते ही नहीं थे क्योंकि स्कूल तो छह साल पहले ही बंद हो चुका है। तभी वहाँ कुछ लड़के आते हैं और उन दोनों पर गोलियां चलाते हैं, जिसके जवाब में टीचर भी उन लोगों पर फायर करते हैं और मार्टी जान बचाकर वहाँ से भागता है। कुछ दूर जाने पर उसे एक बिल्डिंग दिखाई देती है जो एक कसीनो है। हर जगह बस बाइकर्स और गुंडे मवाली ही दिख रहे थे। मार्टी उस बिल्डिंग के सामने जाता है जो बीफ के नाम पर है। वहाँ एक टीवी में बीफ के बारे में बताया जा रहा था कि वो इस देश का सबसे अमीर आदमी है। वो कभी जुए में नहीं हारा, वो हर खेल के सट्टे में जीतता है। उसने सट्टे को लीगल बना दिया और 1975 में लॉरी मैकफ्लॉय से शादी कर ली। ये देखते ही मार्टी को शौक लगता है। तभी कुछ लोग उसे पकड़कर बेहोश कर देते हैं। मार्टी को जब होश आता है उसके सामने कोई था, वो उसकी मॉम ही थी। मार्टी को लगता है उसने कोई बुरा सपना देखा है, लेकिन जैसे ही लाइट ऑन होती है सामने उसकी मॉम ही थी, लेकिन बहुत अलग। तभी वहाँ बीफ आता है और मार्टी को डांटने लगता है। लॉरी और उसमें बहस होती है जिसपे वो लॉरी को धक्का दे देता है। मार्टी उसे मारने आता है, लेकिन उसके आदमी मार्टी को पकड़ लेते हैं और ब्रीफ उसे मारता है। ये देखते ही लॉरी वहाँ से जाने लगती है, लेकिन बीफ उसे धमकी देता है अगर वो गई तो वो उसके बच्चों का खर्च नहीं उठाएगा और मार्टी को जेल में डलवा देगा, जिसे सुनकर लॉरी रुक जाती है। बीफ दो घंटे में मार्टी को जाने बोलकर वहाँ से चला जाता है। मार्टी को कुछ समझ नहीं आता कि बीफ उसका बाप कैसे बन गया और उसके असली डैड मतलब जॉर्ज मैकफ्लॉय कहाँ है। तब वो मार्टी को उसके डैड का एड्रेस बताती है। मार्टी तुरंत वहाँ जाता है। दरअसल उसके डैड 1973 में ही मर चुके थे और वो कब्रिस्तान में थे। मार्टी इसे एक्सेप्ट ही नहीं कर पा रहा था। तभी वहाँ डॉक आते हैं और उसे अपने साथ लेकर जाते हैं। फिर डॉक उसे उसके डैड की न्यूज दिखाते हैं कि 1973 में उन्हें किसी ने गोली मार दी थी। डॉक बताते हैं किसी ने डायमेंशन के साथ छेड़छाड़ की है जिससे वो लोग किसी नई अल्टरनेट रियलिटी में पहुंच गए। डॉक दिखाते हैं उन्हें कार के अंदर उस बुक का बैग मिला, साथ ही बीफ की छड़ी का ऊपरी हिस्सा भी। इसका मतलब जब वो लोग फ्यूचर में थे बीफ टाइम में पीछे गया और उसने वो किताब अपने ही जवान रूप को दे दी, क्योंकि उन्हें न्यूज़पेपर की फोटो में उसके पास बुक भी दिखाई देती है। तब मार्टी को याद आता है जब वो दोनों बात कर रहे थे बीफ उनकी बातें सुन रहा था और ये सब उसकी ही गलती है, अगर वो बुक नहीं खरीदता तो ये सब नहीं होता। मार्टी फ्यूचर में जाकर बीफ को टाइम मशीन चुराने से रोकने बोलता है, लेकिन डॉग बताते हैं अगर वो यहाँ से फ्यूचर में गए तो वो अभी का फ्यूचर होगा जहाँ बीफ अमीर आदमी है और इस फ्यूचर में डॉग पागल हो चुके हैं। अब टाइमलाइन को ठीक करने का एक ही रास्ता है कि जहां से ये टाइमलाइन शुरू हुई थी, मतलब जब बूढ़े बीफ ने जवान बीफ को वो किताब दी थी, उन्हें उसे रोकना होगा। लेकिन उसके लिए उन्हें एग्जैक्ट डेट और जगह पता होना जरूरी है जब बूढ़े बीफ ने खुद को किताब दी थी, जिसका पता मार्टी लगाएगा। फिर हम बीफ को देखते हैं जो क्लिंट ईस्टवुड की movie the good bad and ugly का एक सीन देख रहा था, जिसमें वो लोहे के टुकड़े से गोलियों से बचता है। तभी वहाँ मार्टी आता है और बीफ के सामने उस बुक का जिक्र करता है, जिसे सुनकर बीफ शॉक होता है। फिर वो मार्टी को अपने ऑफिस में लेकर आता है। मार्टी उससे पूछता है वो बुक उसे कब और कैसे मिली। बीफ बताता है 12 नवंबर 1955 को। ये सुनकर मार्टी हैरान होता है क्योंकि यही वो दिन है जब वो पास्ट से वापस आया था। लेकिन बीफ के पूछने पर मार्टी बोलता है इसी दिन क्लॉक टावर पे बिजली गिरी थी। मार्टी बोलता है उसी दिन वो गोबर के ट्रक से भी टकराया था जो उसे उसके डैड ने बताया था मरने से पहले। बीफ तिजोरी से वो किताब निकालता है। वो बताता है उस दिन एक बुढ़ा उससे मिलने आया, उसने खुद को उसका रिश्तेदार बताया, लेकिन उसे नहीं लगा वो उसका रिश्तेदार है। उसी ने बीफ को वो बुक की पूरी जानकारी दी, फिर गायब हो गया और फिर कभी दोबारा नहीं मिला। बीफ उस किताब को वापस रखने लगता है। तब मार्टी सामने पड़ी मैच बॉक्स अपने पास रख लेता है जिसपे बीफ का ही नाम लिखा था। बीफ आगे बताता है उसने कहा था एक दिन एक पागल साइंटिस्ट या एक लड़का इस किताब के बारे में पूछेंगे तब उन्हें मार देना। तब मार्टी बोलता है पीछे देखो पीछे, फिर वहां से भागता है। बाहर बीफ के आदमी भी उसे देख लेते हैं, लेकिन मार्टी किसी तरह उन्हें चकमा देकर छत पर जाता है। लेकिन वहाँ बीफ आ जाता है। वो मार्टी को गन पॉइंट पर नीचे कूदने बोलता है और यहाँ मार्टी को पता चलता है उसके डैड को भी बीफ ने ही मारा था। मार्टी को बहुत गुस्सा आता है, लेकिन बीफ के हाथ में गन थी, इसीलिए मार्टी नीचे कूद जाता है। बीफ ये देखकर एकदम शॉक हो जाता है, लेकिन जैसे ही वो आगे आता है मार्टी ऊपर आता है क्योंकि वहाँ डॉग कार के साथ पहुंच गए थे। फिर डॉग बीफ के कुछ समझने से पहले ही कार के दरवाजे से उसे मारकर बेहोश कर देते हैं। फिर दोनों भी वहां से निकलते हैं। टाइमर ठीक से काम नहीं कर रहा था, डॉग उसे दो बार ठोकते हैं। मार्टी बोलता है जेनिफर का क्या होगा? डॉग बताते हैं अगर वो कामयाब हो गए तो उनका प्रेजेंट फिर से बदल जाएगा जैसे पहले था, और जेनिफर को इस जगह के बारे में कुछ याद ही नहीं होगा। फिर वो लोग 12 नवंबर 1955 में आते हैं। वो लोग बूढ़े बीफ के आने से पहले आए हैं। डॉग मार्टी को बोलते हैं उन्हें बूढ़े बीफ को जवान बीफ को किताब देने देना है। फिर उसके फ्यूचर में जाने के बाद उन्हें किसी तरह जवान बीफ से वो किताब वापस करनी होगी। साथ ही उन्हें ये भी ध्यान रखना होगा कि वो अपने रूप से न मिल जाए, क्योंकि अभी यहाँ उन दोनों के दो वर्जन मौजूद है, क्योंकि आज रात को ही यहाँ का मार्टी क्लॉक टावर पर गिरी बिजली की मदद से वापस जाने वाला है। फिर डॉक मार्टी को कुछ पैसे देते हैं ताकि वो कुछ कपड़े खरीद ले। सुबह होते ही मार्टी ने बीफ के घर पर नजर रखी थी। मार्टी के कपड़े देखकर अगर आपको कोई याद आ रहा हो तो मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। मार्टी और डॉग वॉकी टॉकी के जरिए जुड़े हुए थे। फिर मार्टी बीफ का पीछा करने लगता है। बीफ अपनी कार लेने आया था क्योंकि कल ही वो गोबर के ट्रक से टकराया था, लेकिन वहाँ बूढ़ा बीफ भी था जो अपने आप को देख रहा था। बीफ गैराज में बिल देने जाता है और बूढ़ा बीफ भी दूसरी तरफ देख रहा था। तभी मार्टी उसकी कार के पीछे छुप जाता है। बीफ बाहर निकलता है। वो देखता है सामने से लॉरी आ रही थी। बीफ जाकर उसे छेड़ने लगता है, लेकिन लॉरी उसे मारकर भाग जाती है। जब वो अपनी कार के पास वापस आता है उसमें बूढ़ा बीफ बैठा हुआ था। वो जबरदस्ती उसे अपने साथ बैठाता है। फिर उसे कार के साथ उसके ही घर मतलब अपने घर लेकर आता है। बीफ को समझ नहीं आता उसका एड्रेस उसे कैसे पता। बूढ़ा बीफ बोलता है वो उसका रिश्तेदार है और वो उसे अमीर बनाने आया है। फिर वो उसे बुक देता है जिसमें इस सदी के पूरे गेम्स के रिजल्ट है। डेमो के तौर पर बूढ़ा बीफ रेडियो पे चल रहे एक गेम का रिजल्ट बताता है जिसे सुनकर यंग बीफ शॉक होता है।
लेकिन बुक को उठाकर पीछे फेंक देता है जहां मार्टी छुपा हुआ था। लेकिन तभी बूढ़ा बीफ वो किताब यंग बीफ के जेब में रख देता है और उसे बोलता है एक साइंटिस्ट और एक लड़का इस किताब को ढूंढते हुए आएंगे, उसे उस किताब को बचाना है। लेकिन बीफ गैराज का दरवाजा बंद कर देता है और मार्टी वही फंस जाता है। मार्टी फौरन डॉग से कांटेक्ट करके पूरी बात बताता है और उन्हें तुरंत यहाँ आने बोलता है। अब शाम हो चुकी थी, बीफ डांस के लिए जाने निकलता है। वो बुक उसके जेब में ही थी। मार्टी उसे देख लेता है और वापस कार के पीछे छुप जाता है। बीफ कार के पास आता है और उस बुक को अपने सामने रखता है और कार से कॉलेज की डांस पार्टी के लिए निकलता है। उसके निकलते ही डॉक वहां आते हैं, लेकिन गैराज एकदम खाली थी। मार्टी वॉकी टॉकी से डॉक से कांटेक्ट करता है, लेकिन एक टनल आने से उनका कांटेक्ट टूट जाता है। डॉक देखते हैं वो चलते चलते क्लॉक टावर के पास आ गए थे जहां वो कार रखी हुई थी। मार्टी फिर उनसे कांटेक्ट करता है और उन्हें बताता है वो बीफ के कार के पीछे है और बुक भी यही है। डॉक उसे केयरफुल रहने बोलते हैं ताकि वो अपने आप से न मिल जाए, लेकिन तभी डॉक के पीछे इस समय के डॉक आते हैं और उनसे टूल मांगते हैं। डॉक बिना बताए ही उन्हें उस नंबर का पाना देते हैं। दोनों आपस में बात करते हैं। यहाँ के डॉक बोलते हैं फ्यूचर में वो दोनों शायद फिर से मिलेंगे। तब डॉक बोलते हैं या अतीत में मिलेंगे, फिर वहां से चले जाते हैं। यहाँ के डॉक को कुछ अजीब लगता है। दूसरी तरफ बीफ स्कूल पहुंचता है और वो किताब भी अपने साथ लेकर जाता है। मार्टी भी अंदर जाता है जहाँ वो देखता है जॉर्ज अकेले ही नाच रहा था। मार्टी पार्टी में जाकर बीफ पे नजर रखता है। बीफ एक इरोटिक मैगजीन देख रहा था और वो बुक उसके जेब में ही थी, लेकिन वहाँ एक टीचर आ जाते हैं जिन्हें देखकर बीफ और उसके दोस्त बाहर निकलते हैं। मार्टी भी बाहर आता है। बीफ अपने दोस्तों को मार्टी को ही ढूंढने भेजता है। अब बीफ अकेला था और वो मैगजीन पढ़ रहा था। मार्टी चुपचाप उसके पीछे जाता है। तब वो देखता है सामने लॉरी और यहाँ का मार्टी कार से वहाँ आते हैं। वो बुक अभी भी बीफ के जेब में ही थी। मार्टी चुपके से उसके पीछे जाता है। वो जैसे ही उस बुक को लेने वाला था वहाँ वही टीचर आ जाते हैं और बीफ से उस बुक को ले लेते हैं और उसे डांट कर भगा देते हैं। वो बुक उन्हीं के पास थी, इसीलिए मार्टी अब उनके पीछे जाता है। चलते हुए वो अपनी ही कार के पास आता है, लेकिन मार्टी छुपते हुए आगे बढ़ता है। वो टीचर अपने ऑफिस में जाकर दारू पीने लगते हैं। वो बुक उनके टेबल पर ही थी। मार्टी चुपके से उनके टेबल के नीचे आता है। उनके उठने पर मार्टी बुक लेने वाला था, लेकिन वो उसका हाथ दबा देते हैं। फिर वो अपनी ड्रिंक खत्म करके और उस बुक को डस्टबिन में फेंक कर चले जाते हैं। मार्टी फौरन जाकर उस बुक को उठाता है। उसे लगता है अब सब कुछ ठीक हो गया, लेकिन वो देखता है ये इरोटिक मैगजीन है और उस बुक का सिर्फ कवर है। मार्टी तुरंत डॉग से कांटेक्ट करता है और पीछे जॉर्ज कार के पास आ रहा था। मार्टी बोलता है उसने गलती कर दी। डॉग उसे बीफ को ढूंढने बोलते हैं। मार्टी को पता नहीं था बीफ अभी कहाँ होगा, लेकिन तभी वो खिड़की से बाहर देखता है। मार्टी तुरंत बाहर भागता है ताकि वो अपने डैड को बचाए, लेकिन तभी जॉर्ज बीफ को मारकर बेहोश कर देते हैं। मार्टी बहुत खुश होता है। वो सामने से खुद को भी आते हुए देखता है। यहाँ का मार्टी फोटो देखकर अंदर भागता है और मार्टी बीफ के पास जाता है।
बीफ उठ रहा था लेकिन मार्टी उसे एक और पंच मारकर बेहोश कर देता है और उस बुक को लेकर वहाँ से भागता है। मार्टी तुरंत डॉग को बताता है उसे किताब मिल गई। डॉग तुरंत उसे स्कूल की छत पर बुलाते हैं, लेकिन तभी मार्टी के सामने बीफ के दोस्त आ जाते हैं। मार्टी उन्हें धक्का देकर भागता है और डॉग भी कार लेकर निकलते हैं। तभी वो गलती से बोर्ड से टकरा जाते हैं, जिससे टाइमर में एक जनवरी अठारह सौ पचासी का टाइमर टाइप हो जाता है, मतलब सौ साल पहले का। साथ ही कार के टायर में वहाँ की एक रस्सी भी फंस जाती है। इधर स्कूल में मार्टी पार्टी में पहुंचता है। यहाँ जॉर्ज और लॉरी ने किस कर लिया था। वो अपने मॉम डैड को ही देख रहा था, लेकिन तभी वहाँ वही लड़के आ जाते हैं और मार्टी टेबल के नीचे छुप जाता है, लेकिन उन्हें मार्टी स्टेज पर दिखाई देता है। वो लोग उसे मारने जाते हैं। अगर उन लोगों ने यहाँ के मार्टी को पकड़ लिया और वो क्लॉक टावर तक नहीं पहुंचा तो पूरी टाइमलाइन ही बदल जाएगी, इसीलिए मार्टी को खुद को भी बचाना होगा। मार्टी ये सब डॉग को बताता है। स्टेज पर मार्टी गो जॉनी गो बजा रहा था और इस मार्टी के पीछे उसके पेरेंट्स नाच रहे थे। बाहर बीफ को होश आता है और वो भी पार्टी की तरफ भागता है। मार्टी देखता है स्टेज के बगल में वो लोग यहाँ के मार्टी का इंतजार कर रहे हैं। वो स्टेज की दूसरी साइड पर जाता है। मार्टी देखता है उनके ऊपर वेट मैनेज करने वाली बोरियां लटकी थी। मार्टी स्टेज के ऊपर चढ़ता है। नीचे मार्टी गिटार बजा रहा था और ऊपर मार्टी आगे बढ़ रहा था। वो बड़ी मुश्किल से उन बोरियों की रस्सी तक पहुंचता है और उसे खोल देता है और वो बोरियां सीधा उन लोगों के ऊपर गिरती है। मार्टी रस्सी से नीचे आता है। वो लोग उठ रहे थे लेकिन मार्टी बोरियां फिर से उन लोगों पर गिरा देता है। फिर वहां से भागता है। यहाँ के मार्टी का भी गाना खत्म हो गया था। वो भी उन लोगों को बेहोश देखता है। मार्टी बाहर निकलता है और ऊपर से यहाँ का मार्टी नीचे आता है, जहाँ उसे लॉरी और जॉर्ज मिलते हैं। बाहर से मार्टी उन तीनों को बात करते हुए देख रहा था। तभी वह बीफ आता है और मार्टी को लड़ने बोलता है, लेकिन मार्टी उसे मना करके जाने लगता है। लेकिन तभी बीफ उसे चिकन बुलाता है, जो मार्टी से बर्दाश्त नहीं होता और वो वापस आकर बीफ से लड़ने वाला था। लेकिन तभी अंदर का मार्टी दरवाजा खोलकर बाहर आता है, जो सीधा इस मार्टी के सिर पर लगता है और वो नीचे गिर जाता है। बीफ देखता है वो किताब भी मार्टी के ही पास है। वो किताब उससे ले लेता है और उसे मारकर वहां से चला जाता है। मार्टी उसे रोकने की कोशिश करता है, लेकिन बीफ अपनी कार से वहां से निकल जाता है। मार्टी तुरंत छत पर भागता है क्योंकि डॉग वहां पहुंच गए थे। वो उस रस्सी को निकाल रहे थे जो कार के टायर में फंस गई थी। मार्टी उन्हें सब बताता है कि बुक बीफ के ही पास है। दोनों बीफ के पीछे जाते हैं। मार्टी देखता है वो किताब बीफ के कार के पीछे ही रखी हुई थी। डॉग चुपचाप अपनी कार उसके पीछे लेते हैं। फिर मार्टी हवल बोर्ड निकालता है। फिर हवल बोर्ड के जरिए चुपके से बीफ की कार पकड़ लेता है और डॉग वहां से निकल जाते हैं। बीफ रेडियो चालू करता है और मार्टी चुपके से उसकी कार के बाजू आता है। वो बुक वही थी, लेकिन तभी बीफ उस बुक को उठा लेता है और रेडियो में गेम के रिजल्ट सुनने लगता है। किताब में देखकर वो बहुत शौक होता है क्योंकि किताब में बिल्कुल सही रिजल्ट लिखे थे। बीफ किताब को बाजू की सीट पर रखता है। मार्टी चुपके से कार के बाजू आता है और उसका दरवाजा खोलता है। किताब सामने ही थी।
लेकिन तभी बीफ मार्टी को देख लेता है। मार्टी और बीफ दोनों ने ही किताब पकड़ी हुई थी। बीफ दरवाजे को लात मारता है जिससे बुक उछलकर सामने आ जाती है और मार्टी दरवाजे से लटका हुआ था। बीफ उसे गिराने की बहुत कोशिश करता है। फिर सामने ही एक टनल आने वाली थी। बीफ कार के उस साइड को टनल से एकदम चिपकाने वाला था, लेकिन मार्टी सही समय पर पीछे आ जाता है। बीफ को लगता है मार्टी गिर गया। वो किताब निकालने की कोशिश करता है, लेकिन आईने में उसे मार्टी दिख जाता है जो सामने आ रहा था। जैसे ही मार्टी सामने आता है, बीफ उसे पंच मारता है। दोनों एक ट्रक से टकराते हुए बचते हैं। बीफ अपनी कार को टनल की दीवार से चिपकाने वाला था जिससे मार्टी कार और दीवार के बीच में दब जाए, लेकिन मार्टी हवल बोर्ड और टनल की दीवार की मदद से उल्टा होता है और उस बुक को लेकर दूसरी साइड पर पलट जाता है और बीफ आगे जाकर कार पलटा लेता है। तभी मार्टी देखता है टनल का एंड बहुत दूर है और सामने बीफ कार के साथ रेडी है। मार्टी तुरंत दूसरी तरफ बढ़ता है और बीफ स्पीड से उसकी तरफ आने लगता है ताकि उसे कार से टक्कर मार सके। मार्टी दूसरी तरफ बढ़ रहा था और बीफ उसके पास ही आ रहा था। वो मार्टी को उड़ाने ही वाला था। मार्टी टनल के एंड पर पहुंचता है, तभी नीचे एक रस्सी आती है। मार्टी उसे पकड़ लेता है। वो डॉक ने ही फेंकी थी। डॉक उसे ऊपर खींच लेते हैं। बीफ ऊपर देख रहा था, उसे कुछ समझ नहीं आता, लेकिन सामने ही एक ट्रक था। बीफ की कार उससे टकराती है और फिर से ट्रक का पूरा गोबर उस पर और उसकी कार पे गिर जाता है और मार्टी और डॉक वहां से निकल जाते हैं। दोनों तुरंत लायन स्टेट के पास पहुंचते हैं। मार्टी नीचे उतरता है। डॉक बताते हैं कार उड़ाने मौसम ठीक नहीं है। मार्टी तुरंत उस किताब को निकालता है और उसे जला देता है। मार्टी देखता है उस मैच बॉक्स पर से भी बीफ का नाम मिट गया। फिर मार्टी न्यूज़पेपर निकालता है जिसमें उसके डैड के मर्डर की न्यूज छपी थी। उसकी भी हेडलाइन बदल जाती है। इसका मतलब सब कुछ ठीक हो गया। मार्टी बहुत खुश होता है। वो ये बात डॉग को बताता है। डॉग भी अपना न्यूज़पेपर देखते हैं, उसकी भी हेडलाइन बदल जाती है। दोनों बहुत खुश होते हैं, उनका काम हो गया। अब उन्हें वापस फ्यूचर में जाना था। तभी मार्टी के बाजू एक बिजली गिरती है, लेकिन डॉग ठीक थे। मार्टी उन्हें केयरफुल रहने बोलता है, लेकिन तभी कार के ऊपर एक बिजली गिर जाती है और डॉग कार के साथ ही गायब हो जाते हैं। मार्टी डॉग को बहुत आवाज देता है, लेकिन डॉग का कोई रिप्लाई नहीं आता। तभी बारिश भी होने लगती है। मार्टी को लगता है डॉग मर चुके हैं, लेकिन तभी उसके पीछे एक कार आती है। मार्टी देखता है उसमें कोई बैठा हुआ था। वो उतरकर मार्टी मैकफ्लॉय आवाज देता है। मार्टी बहुत हैरान होता है क्योंकि वो इस समय से था ही नहीं, उसे यहाँ कोई पहचानता ही नहीं था। तभी वो मार्टी के लिए एक लेटर निकालता है। मार्टी हैरान होता है, उसे यहाँ लेटर किसने लिखा होगा। ये आदमी वेस्टर्न यूनियन से था। वो बताता है ये लेटर उनके पास सत्तर सालों से है। उन्हें बहुत सारे इंस्ट्रक्शन के साथ वो लेटर दिया गया था कि उन्हें ये लेटर बिल्कुल उनके जैसे दिखने वाले लड़के को ही देना है जिसका नाम मार्टी मैकफ्लॉय हो, जो इसी समय यही मिले। जैसे ही मार्टी उसे खोलता है वो लेटर उसे डॉक ने लिखा था। मार्टी बहुत खुश होता है, डॉक जिंदा है। उसमें लिखा था वो बिल्कुल ठीक है और ग्यारह महीनों से एक जनवरी उन्नीस सौ में रह रहे हैं। मार्टी बहुत खुश होता है कि डॉक अभी भी जिंदा है। उस आदमी को कुछ समझ नहीं आता। मार्टी तुरंत वहां से भागता है। इस तरफ डॉक क्लॉक टावर से लटके थे, वो यहाँ के मार्टी को भेज देते हैं और खुशी से चिल्लाने लगते हैं। लेकिन तभी पीछे से मार्टी वहां आता है। मार्टी को देखते ही डॉक को शौक लगता है, उन्हें कुछ समझ नहीं आता। मार्टी बोलता है वो फ्यूचर से वापस आया है। ये सुनते ही डॉक वही बेहोश हो जाते हैं और मार्टी उन्हें उठाने की कोशिश करने लगता है। और ये मूवी भी यही एंड होती है। इसके आगे की कहानी इसकी अगली मूवी में कंटिन्यू होगी। मुझे पता है इस वीडियो पर भी उतना अच्छा रिस्पॉन्स नहीं आएगा, लेकिन जिन लोगों ने भी इस पार्ट की डिमांड की थी ये सिर्फ उन लोगों के लिए है। अगर आप लोगों को इस मूवी का भी एक्सप्लेनेशन पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही अमेजिंग मूवीज के एक्सप्लेनेशन देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगली बार किसी और अमेजिंग मूवी के एक्सप्लेनेशन में। Peace out.